दुनिया भर के हर पठान तक इस विडियो को पहुचा दिया जाए क्योंकि एक लड़की जो की धर्म से हिंदू है पर दिल उसका पठानों के लिए धड़कता है हे हाई हलो नमस्ते जी साथ्रा काल अस्सलाम आलकूम मैं निधी शर्मा इंदिया से और मुझे ना जो पठान कल्चर है जो जमीनी सोफें हैं जो महमान नवाजी है जो लड़कों की शाइनस है वह शर्माते हैं पठानों को मैं बहुत अच्छा लगता है और आज उन्हीं की खिदमत में मैं यह विडियो लेकर के आये हूं उनके उपर डॉक्यूमेंटरी का विडियो है जो कि बहुत चोटा सा है 6-6 मिनिट का है जिसके अंदर उनकी जो हिस्ट्री रही है जो उनका रिच कल्चर रहा है वो हमको बता देंगे यह जो पठानी कॉम है यह इमर्ज कैस जैसे कि मैं एक हिंदू ब्रहामन हूं तो हम वो लोग हैं जो पुराने टाइम में बहुत ज्यादा लोगों को ज्यान देते थे और अपनी रोजी रोटी चलाते थे उसी ज्यान को दे करके तो वैसी पठान कॉन है इस वीडियो को देखने के बाद हम सब को जान जाएंगे अपने स्वाद के पठान वो तो देखते ही हैं और आप रहली सो मुच रिस्पेक्ट फो यू पीपल अपसे करने हैं अपर इस वीडियो को देखने के बार तो प्ठानी में कितनी जजबाती हो जाओंगी अभी अल्रेडी में इतने ज्यादा जजबात निचावर करे दे र बता सकते हैं और दो किंगा लगा हैं तेंके हैं वह रहाऊँ जजबान, इस देखने की अमच बाया है पुछान की असलियत और कौम अर्जीनिया के एक हिस्से में रहते थे और अर्जीनिया के लोगों का दावा है कि अफगान कौम या पठान हमें से हैं क्यूंके अल्बानिया के आवगान जो के बाद में अफगान बने अर्जीनिया से हिंदुस्तान की तरफ चल पड़े और मुरखीन लिखते हैं कि इसराइल कबाल बहुत तकालीफ और मुसीद्टों के बाद अफगानिस्तान में मुहम्म्मョ above हमा के आद्ट हूआ और मुहम्मद restroom से हाथ पर बैत करके मुसल्मान हूगा इसलिए दुनिया भर में πει्खतून होंगे वो मुसल्मान होंगे दुनिया जूँनी वाहिद कॉम है जिसमें इसलлам के बगएR कोई मजब नहीं अगर पक्तून से पूछा जाए कि आप पहले मुसल्मान है ये पक्तून तो जवाब होगा कि मैं पांच हजार साल से पक्तून हूँ और चौदासो साल पहले मुसल्मान हूँ दोस्तों अब सवाल ये है कि अफगान कौम को पठान क्यूं कहा जाता है तो जब काफरों ने मक्का पर कबज़ा कर लिया तो हज़़त मुहम्म्द صلی اللہ علیہ وآली वैसल्म ने हज़रत खालिब विलीद रजियल्लाई अन्हो को हुकम दिया कि जाओ अपने अफगानियों को जिहाद के लिए बुलाओ खालिब विलीद रजियल्लाई अन्हो अफगानिस्तान चले गए और अफगान सरदार कैस अब्दुर्शीद को हज़ूर सलिल्लाई वाली वैसल्म का पेगाम इर्साल किया कैस अब्दुर्शीद की कयादत में लश्कर मक्का मुकर्मा की तरफ रवाना हुआ अले वाली वैसल्म की जुबान पर ये अलफाज आए बतान खवातिनों हज़राद बतान लफस अर्भी जुबान का लफस है यानि सखत तरीन लकडी जो समंदरी जहाजों में लगाई जाती है जिसे समंदरी पानी भी कमजोर नहीं कर सकता ये लफस जब बरे सगीर पहुँचा तो बतान से पठान हो गया और अगर इनकी तारीख का तकाबली जाइजा लिया जाए तो फारसी में पश्टून, मुकामी जबान में पखटून और अर्दू में पठान ये कौम दुनिया भर में पहली हुई एक गैरत मन कौम के तोर पर गरदानी जाती है जिन में अफगानिस्तान, पाकिस्तान और भारत अबल नमबर बर है दुनिया में पश्टून अपनी वफा और गैरत के नाम से जाने जाते है लफ़ पश्टून का मतलब होता है गैरत और वफा वाला और अपनी इज़त और दीन पर मर मितने वाला पश्टूनों ने क्याम पाकिस्तान में भी भरपूर हिस्सा लिया बाद मौरखीन के मताबक पठान आरियाई या युनानी नसल से हैं और बाद के नस्दीग ये कैस अब्दुरिशीद की उलाद हैं जबके तीसरे नज़्रिये के मताबक इनका तलुक بنی असराईल के गुमगश्ता कबाली से है खुद कैस अब्दुरशीद की उलाद समझने वालों का नज़्रिया है कि मक्का में क्याम के दौरान हदरत खालिद बिन वलीद रजी अन्हों ने अपनी साहिफजादी उनके मौरस आला के निकाह में दे दी ती जिने वो हमरा लेकर अपने वतन वापिसा है और फिर उन्हों ने यहां अपनी बकिया जिन्दगी इसलाम की तर्वीज और इशात में सर्फ कर दी इसी तरह कैस अब्दुर्शीद की अवलाद पठान कहलाती है जबके ये भी कहा जाता है कि खुद कैस अब्दुर्शीद का तालुक भी बनी इसराईल के बादशा, साउल यानि हदरत तालूत के 37 पुश्ट से था इसी तरह आखरी दोनों नजरियात की रोशनी में इनका तालुक बनी इसराईल से ही बनता है नाजरीने कराम सबसे बड़ी अजूबा खेज बात ये है कि इन में यूसफ जई, यूसफ के बेटे, दाओद खेल, दाओद के बेटे, मुसा खेल, मुसा के बेटे, और सुलिमान खेल, सुलिमान के बेटे समझे जाते हैं लेकिन इसकी तस्दीक करना बहुत मुश्किल है अफगानों या पचानों के कई असाफ अर्बों से मिलते जलते हैं अरब कौम मेमान नवाज, बहादुर और एहल कलम होने के साथ साथ दूसरी कौमों से इतनी जल्दी मरूब नहीं होती थी इन चंद असाफ के इलावा कोई और वस अर्बों के अंदर जमाना जहलियत में नजर नहीं आता हैरत की बात ये है कि यही चंद असाफ अफगान ये पचान कौम में भी इसी शिद्द के साथ पाए जाते हैं जबके इनकी बेशतर चीजें यहूदियों से भी मिलती जलती हैं नसली तोर पर दोनों अपने आप को दुनिया की बेहतरीन कौम तसवर करते हैं मजबी तोर पर सक्त हैं और सर पर टोपी रखने का रुचान भी आम है जबके इसके इसके इलावा भी कई रस्म रवाज मुश्तरिक हैं जहन में रहे कि पश्टूनों का यहूदियों नसल से होना काबल फकर बात है ना के मुझब तोहीन क्योंके यहूदियों नसल होना तो शायद तब उस कौम के लिए तोहीन का मुझब होता जब वो स्यद अन्बिया हद्रत मुझब तोहीन की गहूदियों नसल होते हुए भी नभी आखर जमां सलल्लाह लावाली वासल्म पर इमान ले आए क्योंके ये वही आखरी नभी हैं जिनके औसाफ तौरात और इंजील में मजगूर है और जिनकी वज़ा से ही एहले किताब आफ सलल्लाह लावाली वासल्म के एक निजात दहिंदा के तौर पर भी मुंतजर थे लेकिं बाद में उन्होंने महज इस जलन और हसद की ज़जा से हदरत मुहम्द मुस्तिफाद स.ललहो अलाई वाली वासलम की नबूथ की नबूथ का इनकार किया कि उनका तालू का तालू कि बनी इसराइल से नहीं था में इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक करके हमारी होसला अफ़ाई करें और वीडियो को फेस्बुक और वटसेप पर शेयर करने में हमारा साथ दें हमारी अगली वीडियो आने तक अपना दोस्तों और गिर्दो नवा के तमाम लोगों का बहुत ख्याल रखें अपना अच्छा अच्छा आपको महमान नवाजी करेंगे खाना कहलाएंगे मेरी पिछले देर साल से ख्वाहिश है कि मुझे कोई पठान बस अपने घर पर इनवाइट कर ले फॉर दिनर और लेंट और ब्रेकफस्ट और मैं चली जौपूरे परिवार को लेकर के उनके घर पर और एक दिन ना यह जो ख्वाहिश है यह पक्का से पूरी होगी और इस वीडियो से यही बदा चलता है कि पहले जो पठान लोग थे वो बनी इसराइल हुआ करते थे मतलब कि जूज हुआ करते थे आपने देखा योगा कि ज्यादा तर ऐसा होता है कि नॉर्मली से बहुत ज्यादा हांसम बूडफल होते हैं पठान लोग उनका जो कल्चर है एक्स्रीमली रिच अंद कलोउट इस वे डिदिशनल। जो लॉट्स अंद लॉट्स अप्छान कुष चैनली है और मैं भी बहुत भाग्यशाली हों कि मुझे अगर कुई पठान सुन भी रहा होते हो life is all about loving and exploring and one day definitely एक पठानी परिवार से मैं मिलूंगी यह manifest हो रहता है जो भी आप शब्द बोलते है ना वो manifest हो रहते हैं तो एक दिन जरूर से आएंगे डिनर पर किसी पठानी फामिली के घर पे और आपको अपडेट दूंगे